नमस्कार मैं मोंडू राजा ये भाई आप जो तस्वीरे देख रहे हैं ये क्यूं आप भ्रम फैला रहे हैं इन तस्वीरों में आप क्यूं उलजा रहे हैं लोगों को ये सच नहीं है ये सर्ब ड्रामा है हो सकता इस तरह की इस तस्वीरे सोशल मीडिया पर वालल करने से आप देख दो ही हो जाएं क्योंकि जो मुख्यमंतरी का कहना है वो तो ये है कि किसी तरह की कोई भी जो अस्पतालों में गैस है दवाईया है मेडिकल सुविधाया है वो एक दम दुरूस्त है पूरी तरह कि सब चीजे परफेक्ट है तो इस तरह का भ्रहम आप लोग क्यों फैला रहे हैं बताइए क्या आपको देश-द्रोही होना है देश-द्रोह का आप मुकदमा चलेगा क्या आपको अच्छा लगेगा बिलकुल ऐसी चीजे ना फैलाएं ऐसी तस्वीरे ना दिखाएं जो स आपको बचाना चाहते हैं तो इस तरह की चीजों को आप ना फैलाएं क्योंकि सब को चुछ उत्तर प्रदेश में परफेक्ट हैं किसी तरह की कोई समस्या नहीं है अगर आपने जरा सी भी कोई इस तरह की चीजे वाइरल करीं या सच्छी तस्वीर लानी कोशिश करीं तो योगी जी से बुरा आपके लिए कोई नहीं होगा फिर देख लीजिए समझलेजी इस तरह की तस्वीरे लानी सामने आपके लिए खतरमार्नाक थाबित हो सकती हैं अब हिंदोस्तान की मीडिया कितना इसको करेगी नहीं करेगी नहीं कह सकते लेकिन जो विदेशी मीडिया है वो तो खुली चनौती दे रही और खुला पंगा ले रही है वो योगी साहब हो या मोदी साहब हो उनको चापना है तो वो चाप रहे है The New York Times हो या The Australian हो अब फ्रांस के भी एक बहुत बड़े अख़वार ने बहुत कुछ हिंदुस्तान में जो हो रहा है उसकी जिमेदारी नरिज मोली को देते हुए छाप दिया है वो देश-द्रोही नहीं होंगे वो हिंदुस्तान में नहीं रहते हैं आप इस तरह की कोई बात करेंगे तो आप देश-द्रोही हो जाएंगे खास तौर पर यूपी की बात कर रहा हुँ भीया तो बचे रहो इस तरह की तस्वीरे साजा ना करो ना सोशल मेडिया पे है सब सारे बंदोबस्त दुरुस्त हैं आप क्या सोचते हैं अपनी राये कमेंट दौरा हमसे साजा कर सकते हैं फिर मुलाकात होगी समस्क्राइब